Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. हमने देखा कि कैसे हम सीक्वल के डेटा सोर्स से बना के उसे डेटा सोर्स से डेटा कैसे पिक कर रहे थे। पर जैसे हमने डिस्कस किया था कि और भी डेटा सोर्स होते हैं, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे एक XLS जो वाइडली यूज होता है Frameworks में, तो हम उसको कैसे रीड या राइट कर सकते हैं डेटा। तो सीक्वल में जो भी हम क्वेरी परफॉर्म करते हैं उससे हम रीड या राइट कर सकते हैं, लेकिन XLS के केस में वो डिफरेंट है। तो सबसे पहले क्या होगा कि हमने एक क्लास बनाई टेस्टिंग अंडरस्कोर XLS, उसमें हम मेन मेथड में ही सब कुछ डिफाइन कर रहे हैं। उसके बाद हमें एक जार चाहिए। मोस्टली जो आजकल यूज होती है वो POI jar use हो रही है। तो poi.apache.org पे जाके आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं जार को। डाउनलोड सेक्शन में जाएंगे और ये जार को डाउनलोड कर लेंगे। तो इसको डाउनलोड करने के बाद आपका ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। मेरे पास ये जार पहले से अवेलेबल है। फिर जैसे हम जार्स को ऐड करते हैं, यहाँ पर कॉन्फ़िगर करेंगे, build path, configure build path, और यहाँ पर जार मेरे पास पहले से है। एक बार मैं दिखा देता हूँ कैसे करते हैं फिर से। यहाँ पर मैं रिमूव कर रहा हूँ इसे, ऐड एक्सटर्नल जार्स, और फिर पाथ देंगे उस जार का और यहाँ पर ऐड करेंगे और ये यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी। और उसके बाद उसको अप्लाई करके ओके कर देंगे। तो ऐसे हमने जार ऐड कर ली, जैसे हमने बाकी जार्स ऐड करी थी MySQL या TestNG की। अब इसके बाद आपके पास दो टाइप की फाइल्स होती है, XLS या XLSX। तो मेरे पास, मैं अपने इस लोकेशन पे जाता हूँ जहाँ मेरा प्रोजेक्ट पड़ा है। अब उसके बाद जाने के बाद मैंने देखा कि यहाँ पर मेरे पास दो फाइल्स हैं, XLS and XLS। हम XLS की बात करेंगे यहाँ पर। पहले मैंने यहाँ पर एक डेटा लिख रखा है पहले से ही, A1 to 10, just की प्रिंट करवाने के लिए। ये बेसिकली सेल के एड्रेसेस लिख रखे हैं। तो ये यहाँ से हम डेटा रीड करेंगे XLS file से।
तो जब हम XLS फाइल को यूज करते हैं तो हम H S S F workbook या H S S F worksheet ऐसे ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं, और जब हम XLSX file use करते हैं तो X S S F workbook और X S S F worksheet, X row cell ऐसे बनाते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ हम क्लास या लाइब्रेरीज चेंज करते हैं जो दोनों POI में अवेलेबल है, बट अभी के लिए हम XLS कर रहे हैं तो हम H S S F workbook कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम वर्कबुक बनाएंगे और जब ये बना दिया हमने, इसमें हम एक इनपुट पैरामीटर पास करेंगे जो अभी के लिए आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं या फाइल का पाथ भी पैरामीटर पास कर सकते हैं। तो हम फाइल पैरामीटर पास कर रहे हैं, फाइल इनपुट स्ट्रीम, और इसमें है फाइल का ऑब्जेक्ट जिसमें हमने पाथ देना है। तो हमारा पाथ यहाँ पर ये है। तो अभी के लिए हम यहाँ पर डबल स्लैश यूज कर रहे हैं। अगर आप चाहे तो जैसे हमने पहले किया था गेट प्रॉपर्टी यूज करके यूजर डायरेक्टरी और अपना फाइल का पाथ दे सकते हैं। ऐसे आप इसको कर सकते हैं, या आप ऐसे भी कर सकते हैं कि आप फाइल का ऑब्जेक्ट यहाँ बनाएं। ये मैंने फाइल का ऑब्जेक्ट बना दिया और इसको यहाँ मैंने पास कर दिया और यहाँ पर मैंने फाइल को इंपोर्ट कर लिया और यहाँ पर मैं फाइल इनपुट स्ट्रीम को इंपोर्ट कर लूंगा। अब इसके बाद इसमें हम ट्राई कैच लगाएंगे। अब हम यहाँ पर H S F work sheet create करेंगे। डब्ल्यू शीट मान लो इस ऑब्जेक्ट का नाम है। तो वर्कबुक डॉट गेट शीट, इसको हम नेम से भी ले सकते हैं या इंडेक्स से भी ले सकते हैं। जीरो डालेंगे तो फर्स्ट शीट उठाएगा, ऐसे शीट वन में भी वो फर्स्ट शीट उठाएगा। H S S F worksheet, sorry H S S F sheet हो गया ये।
तो हमने ये शीट उठा ली है यहाँ पे। ऐसे ही आप शीट वन भी कर सकते हैं। अब इसके बाद आप बनाएंगे H S S F row and cell का ऑब्जेक्ट। ये रो का ऑब्जेक्ट हो गया, ये सेल का ऑब्जेक्ट हो गया। इन सबको इंपोर्ट करेंगे। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, मुझे डेटा रीड करवाना है। तो मैं यहाँ पर एक आइटरेटर बनाऊंगा। ये मैंने ये आइटरेटर का ऑब्जेक्ट बनाया, शीट डॉट, पहले इसको इंपोर्ट करेंगे, डब्ल्यू शीट डॉट आइटरेटर, इसको मान लो हम रो आइटरेटर कह देते हैं। अब हम लूप करेंगे while row iterator dot has next. ये बेसिकली मैं लॉजिक लिख रहा हूं कि कैसे हम डेटा रीड कर रहे हैं। एक स्ट्रिंग बफर बना रहे हैं डेटा, और यहाँ पर हम एक, जैसे हमने रो का रो बनाया है वैसे हम सेल के लिए भी बनाएंगे। तो यहाँ पर हम सेल का आइटरेटर बनाएंगे। ये हमारा सेल आइटरेटर हो गया और यहाँ रो डॉट आइटरेटर आएगा। ये हमारा सेल यहाँ लिखेंगे। तो हमने यहाँ सेल इंपोर्ट कर लिया और उससे पहले हम कहेंगे कि जो हमारा आइटरेटर है रो का, उसको एज अ नेक्स्ट नेविगेट करें।
तो उसके लिए हमने क्या किया, रो को नेक्स्ट नेविगेट किया और यहाँ पर रो डॉट जो आइटरेटर है, रो डॉट सेल आइटरेटर कर दिया हमने इसे और इसे एंड किया यहाँ पे। तो यहाँ जो आइटरेटर है इसकी स्पेलिंग ठीक कर देंगे। तो ऐसे हमने एक रो ऑब्जेक्ट का नेक्स्ट बार बार डिफाइन कर रहे हैं जबकि ये लूप कर रहा है, और डेटा हमने यहाँ पर इनिशियलाइज कर दिया स्ट्रिंग बफर का, और यहाँ पर हमने सेल आइटरेटर का एक ऑब्जेक्ट इनिशियलाइज कर दिया है। तो अब हम इस पे नेविगेट करेंगे। तो यहाँ पर हम कहेंगे वाइल सेल आइटरेटर, जैसे हमने रो आइटरेटर के लिखा था हैज नेक्स्ट, और यहाँ पर उससे पहले हम एक काउंट को इनिशियलाइज करेंगे जो जीरो होगा, और यहाँ पर हम वैल्यू देंगे। तो काउंट को हम इंक्रीज कर रहे हैं यहाँ पे, और ये कह रहे हैं कि if cell dot get data cell value, जो हमारी डेटा सेल वैल्यू होगी, सॉरी गेट डॉट सेल डॉट, यहाँ पर मुझे वैल्यू डिफाइन करनी कि कौन सी वैल्यू होगी, उस हिसाब से मैं अपनी जो स्ट्रिंग बफर इनिशियलाइज कर रखी है उसको रीड करूंगा। गेट सेल टाइप और इक्वल टू यहाँ पर मैं जो भी वैल्यू दूंगा, उससे पहले मुझे जो मैंने यहाँ पर क्या किया था, यहाँ रो का किया था, यहाँ मैं सेल का आइटरेट करूंगा नेक्स्ट। तो इसको हम यहाँ पर एच एस एस सेल दे देंगे और यहाँ देंगे हम सेल आइटरेटर डॉट नेक्स्ट। तो ये मेरी वैल्यू हो गई। और आगे मैं देख रहा हूँ कि मेरी वैल्यू क्या क्या है। जैसे मेरा ये वाली वैल्यू मैं लिखता हूँ cell dot get cell type equal to cell dot cell type numeric है, तो मुझे क्या करना है, मुझे वो वैल्यू को अपेंड करना है अपने डेटा में। डेटा डॉट अपेंड जो मेरा स्ट्रिंग बफर है उसको मैं अपेंड करूंगा, और जो भी मेरी न्यूमेरिक वैल्यू है उसको मैं यहाँ पर अपेंड करूंगा। तो यहाँ पर हो गया डेटा डॉट अपेंड, यहाँ पर हो गया cell dot get numeric value, तो मुझे यहाँ पर ये न्यूमेरिक वैल्यू मिल जाएगी। ऐसे ही मैं डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज को करूंगा। मान लो कि मैंने यहाँ पर ये if close लगाया, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि एल्स if, तो मेरी अगर वैल्यू मान लो कि कुछ हो रहा है कि यहाँ पर मेरे पास बुलियन है, तो डेटा डॉट अपेंड, यहाँ पर मैं न्यूमेरिक सेल वैल्यू की जगह बुलियन सेल वैल्यू लिखूंगा। ये एक एक्स्ट्रा आ रहा है यहाँ पे, इसको हटा देंगे। तो ये हम बाद में देख लेंगे, इसको फिक्स कर देंगे। उसके बाद मैं देखूंगा कि अगर मेरी ये वैल्यू भी नहीं है और मेरी यहाँ पर वैल्यू है स्ट्रिंग, तो मैं यहाँ पर cell dot get cell type, यहाँ पर स्ट्रिंग आ जाएगा और यहाँ पर बुलियन की जगह स्ट्रिंग सेल वैल्यू ली जाएगी। और मान लो इन सब के बाद मैं चाहता हूँ कि मेरा प्रिंट हो जाए वैल्यू, तो इसको प्रिंट करने के लिए मैं यहाँ पर प्रिंट करूंगा वैल्यू को, जो मेरी होगी sys out data dot, data मेरा स्ट्रिंग बफर है, dot to string dot sub string ले लेते हैं अभी के लिए, zero two data dot length minus one. तो यहाँ पर मैं अब इसको प्रिंट करा रहा हूँ, तो ये सारी वैल्यूज XLS से प्रिंट हो गई। तो आप इसके अंदर कुछ भी लॉजिक्स लगा के जैसे भी आप लूप करवाना चाहे, अभी मैंने इसको सिर्फ रीड करने का तरीका बताया, वो आपका लॉजिक है, आप कैसे इसको लॉजिकली हैंडल करते हैं, आपको कौन सी वैल्यूज प्रिंट करानी है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, कौन सी शीट से करानी है, कौन सी रोज से करानी है, ये आपको हैंडल करना पड़ेगा। बट तरीका सेम रहेगा। यहाँ पर एच एस एस एफ और H S S S F sheets, workbook, row, cell, ये सब ऑब्जेक्ट्स को यूज करके आप आइटरेट करेंगे। आप आइटरेटर की जगह सिंपल फॉर लूप को भी यूज कर सकते हैं। जो सिंपल फॉर लूप्स होंगे वो काउंट पे डिफाइन करेंगे, लेकिन जैसे आइटरेटर अपना काम कर रहा है वो एक ऑब्जेक्ट बना के आगे आइटरेट कर रहा है और आगे काउंट को इंक्रीज करवा रहा है। तो आप फॉर लूप यूज कर सकते हैं वाइल लूप की जगह, और आइटरेटर्स आपको मे भी जरूरत पड़े मे भी ना पड़े आपकी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग। और उसके बाद आप जो भी डेटा आप उठा रहे हैं उसको चेक करें और उसको प्रिंट कराएं, स्ट्रिंग बफर में डालें, कहीं और यूज कर रहे हैं वो करें, वो आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है। तो मैंने यहाँ पर आपको दिखाया कि कैसे हम XLS फाइल को यूज करते हैं, और अगर आप यहाँ पर एच एस एस एफ की जगह X S S F objects use करेंगे, यहाँ पर भी एक्स ये यूज करेंगे तो XLS की जगह XLS एक्स फाइल्स को भी रीड कर पाएंगे। बिल्कुल सेम है बाकी सब कुछ, बस ऑब्जेक्ट्स ये चेंज हो जाएंगे और इन्हें इंपोर्ट कर लीजिएगा। तो अभी के लिए इतना ही। आगे हम देखेंगे कि XLS से हम कैसे डेटा को राइट कर पाएंगे, XLS पे राइट कैसे कर पाएंगे। Thank you.